लूट कांट का पुलिस ने किया उद्वेदन 4 आरोपी गिरफतार सहीत एक पिस्टॉल एक जिन्दा कार्थूस मोबाईल सीम भी परामत जिहां दर्भंगा हायागाठ थाना चेतर अंतरगा से लूट कांट का पुलिस ने उद्वेदन किया है साथी साथ एक पिस्टॉल, एक जिन्दा कार्दूस, तीन मोबाइल फोन और तेरा सो रुपे बढ़ा मत किया है इस संदर्व में नगर पुलिसा दिच्छत सागर कुमार ने जानकारी दी है तरबंगा जिला अंतरगत हायगाट थाना छेतर के पश्मी विलास्पूर के पुलिप्यल लूट लेने की घटना को अंजाम दिया गया था हायगर थाना छेतर के पश्मी विलास्पूर के कटानी के पास 29 अगस्त को रातरी में करीब सारे 11 बजे सिन्द कुमार एवं सहाधत ये दो वेक्तियों के विरुद जो है दो वित्यों के साथ घटना किया गया था लूट का घटना एक के बाद ही घटना-सथल के पास उसी घटना का उद्वेदह था तो इसमें वादे सिन्द कुमार, पिता भ्र्लु पास्वान साकिन औलियाबाद, ठहना हयागाट वो पिकप ले जाने के क्रम में अपराद करमी बलवन कुमार, सौरब कुमार, अविसेद कुमार सिंग एवं सुजीत कुमार सिंग ये चार वेक्तियों के द्वारा पिकप को रुपवा कर हठ्यार कभ़े दिखा करके मुबाइल तथा रूपया लूट लिया गया था तो पहल इसमें थाना द्यक्ष हायगार, पुलिस अवर नेच्छक संजय कुमार सिंग के तकपटार से इस घटना का जो अपराद करमी है उसको गिरफ्तार किया गया है चारो नामजद अभ्यूक्तों को और इसके अलावा उनके पास से बरामदगी में तलासी के क्रम में उनके पास की है वो तेरा सो रुपए तो कुल मिला करके इस पूरे घटना का उद्वेदन किया गया है चार प्रात्मी की नामजद अभ्यूक्तों को गिरफ्तार किया गया है घटना के अगले दिन ये लोग होटल में बैट करके खाना खा रहे थे इनका नाम फ्रेंड जोन होटल हाया है तो इसकी गुप सुचना प्राप्त हुई थी तरप्रता से तलासी लिया गया तो यह सब कुर्ण घटना क्रम का उद्वेदन किया गया है और किसी को रिमांड पर भी लिया गया सर इसमें जो है कुल मिला करके चार अभ्यूक्तों की अभीतारी जो है और इस चारों को आ पता कर रहे हैं यह सभी लोग जो है वो कल्यानपूर जिला समस्तिपूर के रहने वाले हैं और इस चापयमारी टीम में पुलिस अभी रिक्षे संजय कुमार सिंग के अलावा थाना द्यक्ष के अलावा हरी संकर हरी जन सवहनी एवं पूवनी जीता कुमारी पीटिसी प्रूट करने कर निर्देश दिये भी हैं जैकिन जो शुटी मुड़ी घटनाए है वो घटती है महत्रपुन यह है कि हम लोग जितने भी फ्रूट कांट प्रतिवेलित हो रहे हैं अधिकांज को हम लोग जो है वो डिटेक्ट कर लेए हैं रासी की भी बरामती हो रही है औ हुआ हुआ है